Welcome back to another video of Constitution of Pakistan 1973 series. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Article 6 की, और जैसे कि मैंने पहले बताया था, जो पार्ट वन, जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है पाकिस्तान के Constitution का, उसमें छः ही आर्टिकल थे। तो ये जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है उसको हम कंप्लीट, अ, जो है इस वीडियो में कर लेंगे। फाइन, तो चलें आर्टिकल देखते हैं क्या है। नेम है High Treason. Treason का मतलब होता है गद्दारी। High Treason यानी संगीन किस्म की गद्दारी। अब क्या कहता है ये? One, any person who abrogates, कोई भी ऐसा शख्स जो, जो है वो तनसीख करे और सबवर्ट्स या तखरीब करे और सस्पेंड्स या मुअत्तल करे और होल्ड्स इन अबेयंस या अल्तवा में रखे और अटेम्प्ट्स या कोशिश करे और कंस्पायर्स या साजिश करे टू एब्रोगेट और सबवर्ट और सस्पेंड और hold in abeyance the Constitution by use of force और शो ऑफ फोर्स। Constitution यानी ये जो मैंने सारी बात की है ना, तखरीब करने की, तनसीख करने की, मुअत्तल करने की, अल्तवा में रखने की, या फिर उसकी कोशिश की जाए या फिर उसके लिए साजिश की जाए, ये सब किसकी बात हो रही है? Constitution के लिए। ठीक है, Constitution को, आइन को कोई पर्सन अगर ऐसे करने की कोशिश करता है, साजिश करता है या करता है बाय यूज़ ऑफ फोर्स, किसी भी तरह जो है वो ताकत का इस्तेमाल करके, और शो ऑफ फोर्स, किसी भी तरह ताकत को दिखा के, और by any other unconstitutional means या किसी भी और गैर आइनी तरीके से, shall be guilty of high treason, उसको संगीन गद्दारी का मुजरिम कहा जाएगा। ठीक है, तो ऐसा कोई भी पर्सन ऐसा कोई भी काम करता है तो वो गद्दार होगा। फाइन। टू कहता है सेकंड पॉइंट, या जिसको हम उर्दू में शक भी बोलते हैं, तो ये शक कहती है कि any person aiding or abetting or collaborating the acts mentioned in clause one shall likewise be guilty of high treason. यानी कोई भी ऐसा शख्स जो, अ, जो अभी शक, अ, जो पहली शक थी या पहली जो क्लॉज थी उसमें जो चीज़ें मेंशन की गई हैं उसमें कोई उसकी हेल्प करता है, ठीक है, किसी भी तरह से, ठीक है, या उनके साथ मिल जाता है, तो उस पर्सन को भी गद्दार ही कहा जाएगा। ठीक है, वो भी इसी चीज़ का मुजरिम होगा। थर्ड पॉइंट इज मजलिस शोरा, जो पार्लियामेंट है, शैल बाय लॉ, कानून के ज़रिए provide for the punishment of persons, वो इन लोगों के लिए पनिशमेंट जो है, उनकी सज़ा जो है वो प्रोवाइड करेगी found guilty of high treason, यानी जो High Treason संगीन गद्दारी के मुजरिम होंगे उनके लिए जो पार्लियामेंट है, जो मजलिस अशूरा है, वो उनके लिए सज़ाएँ मुंतखब करेगी। ठीक है, एंड दैट्स इट। यहाँ तक हमारा पार्ट वन कंप्लीट हुआ।